नमस्कार मेरे नाम है सौरब और आप देख रहे हैं दिललन टॉप डॉट कॉम 29 गस 2018 को रिजर्व बैंकिक रिपोर्ट आई रिपोर्ट में कहा गया कि नोट बंदी के बाद बैंकों में करीब 99.3 फीज़ी पुराने नोट वापस आ गए है इसके बाद मजगया बवाल लोग कहने लगे कि भाईया दो साल होने वाले हैं और अब तक खाली इसी बात का हिसाब लग सका है कि कितना पैसा वापस आया फाइदा क्या हुआ ये कौन बताएगा हम बताएंगे ये फाइदा पता चला है कि आर्टी आई की जरिये आर्टिया ये लगाई थी इंडिया टुडे ने इसमें पूछा गया था वो सवाल जो अकसर आपके मन में उठता होगा कि जो हरे गुलावी नीले नोट आपकी जेब में रखे होते हैं उनकी छपाई में कितना रुपिया लगता है भारती रिजर्ब बैंक नोट मुदर लिम्टेट से इसका जवाब मिल गया है तो नोट बंदी का फाइदा बताने से पहले आप यही जान लीजे कि 10, 20, 50, 100, 500 और 2,000 रुपली के नोटों को चापने में कितना खरचा आता है तो 10 रुपए के एक नोट की छपाई में लगते हैं 1.01 रुपए इसी तरह 20 रुपए के एक नोट की छपाई में लागत आती है 1.01 रुपए 50 रुपए के एक नोट की छपाई में खरचा आता है 1.01 रुपए का तो ये तो हो गया नोटों की छपाई का खर्चा, अब आप सोच रहे होंगे कि इस सक्का नोट बंदी और उससे होने वाले फायदे से क्या संबंद, संबंद है, इसी में तो खबर छुपी है, नोट बंदी का फायदा, दर असल इसी RTI में हमने नोट बंदी से पहले चलने व हापता हो गया है, और नए 500 की नोट की छपाई पुराएं नोट से 52 पैसे सस्ती है, जी हाँ, 52 पैसे सस्ती, इसका मतलब है कि सरकार यतने 500 की नोट छापेगी, हर नोट पर उसके 52 पैसे पचेंगे, रिजर्ब बैंक की एनवल रिपोर्ट के मताविक 500 के 15.1 मिलियन नोट, मतलब 1.51 करोड नोट चलन में है, मतलब हर नोट की छपाई पर 52 पैसे का फायदा हुआ है, माने अगर इतने पुराने 500 पैसे चापे जाते, तो 1.51 करोड इन्टू 0.52 पैसे यानि 98,52 रुपए जादा लगते, यानि 9500 की नोटों से सरकार की 98,52 रुपए बज गए हैं, औ पाकि ऐसा कोई फायदा हमें और पता चलेगा, तो उसके बारे भी मैं आपको पताएंगे, आप देखते रहें दिलललन टॉप डॉट कॉम, अगर वीडियो और फेस्बूक पर देख रहे हैं, तो वारे पेश को लाइक कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं, तो वार